हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे E R for you software के अंदर जो अकाउंट सेक्शन के अंदर debit note credit note का ऑप्शन होता है उसको हम किस तरह से यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले जैसे कि आप प्रीवियस वीडियो में आप देख चुके होंगे कि हमने आपको क्रेडिट नोट के बारे में सप्लायर का जो क्रेडिट नोट बनाते हैं उसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कर दी है। अब हम बताएंगे आपको इस वीडियो के अंदर कि सप्लायर के अंदर आप debit नोट जो बनाते हैं, debit नोट के अंदर liabilities किस तरह से कम की जाती है। ठीक है, पहले इससे पहले वाले वीडियो में क्रेडिट नोट का हमने liability को बढ़ाया था और अब की बार हम liability को कम करेंगे, मतलब सप्लायर के पैसों को कम करेंगे जो हमें उसे देना है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको फ्रेशली इसको एक्सप्लेन करने के लिए मैं एक फटाफट एक आपको एक एंट्री परचेस की फ्रेश एंट्री करके दिखा देता हूँ मैं आपको, ताकि आपको चीज़ें समझ में आए। तो मैंने यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर एक एंट्री यहाँ पर करी है, मैं एक एंट्री यहाँ पर कर, एक नया सप्लायर बना लेता हूँ जिससे कि आपको सारी फ्रेश एंट्री आपको समझ में आए। मैंने एक सप्लायर यहाँ पर क्रिएट कर लिया है। सप्लायर को मैं अनरजिस्टर्ड कर रहा हूँ, आप अपने बिजनेस फ्लो के अकॉर्डिंग जीएसटी में भी रजिस्टर कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। यहाँ पर मैंने एक सप्लायर क्रिएट कर लिया है, आप देख सकते हैं। मैं उस सप्लायर में एक परचेस की मैं एंट्री कर देता हूँ ताकि फिर मैं आपको लेजर भी डिटेल्स में प्रॉपर्ली आपको समझा सकूँ, जिससे कि आपको समझ में आए। ये मैं एक आइटम की एंट्री कर रहा हूँ मैं यहाँ पर। ये आप देख सकते हैं मैंने एक परचेस का बिल जो है चढ़ा दिया है। मैंने यहाँ पर सप्लाई का टाइप नॉन जीएसटी था, इसलिए उसने वहाँ पर एरर हमें शो कर रहा था, तो मैंने सप्लाई जीएसटी का टाइप चेंज कर दिया है वहाँ पर। अब हम जाते हैं यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करने के लिए अकाउंट सेक्शन में हम जाते हैं। अकाउंट सेक्शन में जाके हम सप्लायर का लेजर ओपन करते हैं। सबसे पहले debit note credit note explain करने से पहले आपको एक एंट्री दिखाते हैं सप्लायर की, जिससे कि आपको लेजर समझ में आए। तो जैसे कि आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर एक सप्लायर का हमने एक परचेस का बिल इंटर किया था, जिसका one thou-, ten thousand rupees total bill amount था, जो अभी हमने पेड नहीं किया है। तो अब हमें liabilities को कम करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर general voucher select करेंगे। जैसे कि आपको पता ही होगा, हमने प्रीवियस वीडियो में भी आपको एक्सप्लेन किया था general वाउचर क्या होता है कि टोटल बिल अमाउंट पर हमें liabilities को यहाँ जो भी कम कर, जो भी टाइप नीचे सेलेक्ट करेंगे क्रेडिट नोट या debit नोट का, उस पर हमें काम कम करना है या ज़्यादा करना है। ठीक है, उसके अकॉर्डिंग हमारा होगा। प्राइस डिफरेंस में हम आइटम वाइज रिवाइज करते हैं। प्राइस डिफरेंस में हम आइटम वाइज रिवाइज करते हैं, चाहे हम नीचे क्रेडिट नोट बनाएं चाहे हम debit नोट बनाएं। तो सबसे पहले हम टोटल बिल अमाउंट के ऊपर कर रहे हैं, तो हमने यहाँ पर general सेलेक्ट किया है। यहाँ पर general सेलेक्ट करने के बाद हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया अब debit नोट। ध्यान दीजिएगा, general सेलेक्ट करने के बाद हमें यहाँ पर debit नोट किया है और हमें यहाँ पर बिल वाइज करना है सपोज। तो अभी यहाँ पर क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पर सप्लाई का नाम सेलेक्ट नहीं किया है। तो सबसे पहले जो भी हमारे पास debit नोट आया है उसका हम यहाँ पर वाउचर नंबर हम यहाँ पर एंटर कर देते हैं। यहाँ पर हमने सप्लाई का नाम सेलेक्ट किया है, यहाँ पर यहाँ पर हमने सप्लाई का नाम यहाँ पर हमने एंटर कर दिया है। तो अब आप यहाँ देख सकते हैं कि अब हम यहाँ पर बिल नंबर पे क्लिक करेंगे तो डेफिनेटली हमने जो बिल नंबर चढ़ाया था अभी, वो बिल नंबर हमें यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगा। तो अभी हमने टाइप क्या सिलेक्ट कर रखा है, general. तो मतलब हम टोटल बिल अमाउंट के ऊपर liabilities को कम करने वाले हैं, liabilities को उसका ड्यू अमाउंट एक तरह से हम कम करने वाले हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे हम यहाँ पर लेजर के हम किस लेजर में इस एंट्री को करने वाले हैं। ये जो एंट्री हम कर रहे हैं यहाँ पर अभी, debit note की किस अकाउंट में हमारी रिफ्लेक्ट होना चाहिए। तो हमने यहाँ पर लिख दिया है कुछ भी डिस्क्रिप्शन में जो भी सप्लाई के पर्टिकुलर बिल में लिख के आया है, आप वहाँ से चेक करके यहाँ पर फिल कर सकते हैं या फिर आप जो भी मैनुअली फिल करना चाहें वो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। कितने रुपीज़ आप यहाँ पर माइनस करना चाहते हैं? सपोज़ मैं यहाँ पर टू हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पर माइनस करना चाहता हूँ तो मैंने टू हंड्रेड रुपीज़ डाल दिया है। यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लूँगा कि जो भी मेरे पास debit नोट आया है, मेरे पास वो जीएसटी में आया या नॉन जीएसटी में आया है, उसको मैंने यहाँ पर इंटर किया। सेव अमाउंट में मैंने क्लिक किया, यहाँ पर ओके बटन पर मैंने क्लिक किया। ठीक है तो ये मेरी एक debit नोट की एंट्री हो चुकी है टोटल बिल अमाउंट के ऊपर। अब मैं जाकर अपने लेजर को चेक करूँगा। अभी आप देख सकते हैं कि लेजर मेरा पुराना वाला ही यहाँ पर ओपन है। तो इस लेजर को मैंने यहाँ पर चेक किया, चेंज किया, दोबारा सर्च करके मैंने अपेंड किया यहाँ पर। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पर कि मेरी जो यहाँ पर टू हंड्रेड रुपीज़ की एंट्री थी यहाँ पर आ चुकी है। जो क्लोजिंग बैलेंस है मेरा वो यहाँ पर कम हो चुका है। पहले जो मुझे सप्लाई को पैसे देना थे वो मुझे टेन थाउजेंड रुपीज़ देना थे, लेकिन टू हंड्रेड रुपीज़ का मुझे debit नोट मिल गया था यहाँ पर। तो मैं eR4U में debit नोट की एंट्री करी थी तो मेरा बिल अमाउंट जो है वो कम हो चुका है। साथ ही साथ अगर आप इसको यहाँ पर चेक करेंगे अगेंस्ट रेफरेंस के अंदर भी, तो आप देख सकते हैं कि अगेंस्ट रेफरेंस के अंदर भी हमने वो बिल वाइज सेटल किया था, हमने टोटल बिल अमाउंट के ऊपर हमने सेटलमेंट किया था, तो हमारा बिल अमाउंट भी जो है वो अगेंस्ट रेफरेंस में कम होकर ही दिखा रहा है। तो ये इस तरह से हमारा debit नोट की एंट्री रहेगी जो अभी हमने general के ऊपर करी है। अब सपोज हमें कोई भी जो debit नोट मिला है जिसके हम eR4U software में एंट्री कर रहे हैं eR4U के अकॉर्डिंग, तो अगर हमें price difference के अकॉर्डिंग मिला है तो हम यहाँ पर price difference select करेंगे। Price difference select करने के बाद वापस debit नोट सेलेक्ट करेंगे। Debit नोट सेलेक्ट करने के बाद जो भी हमें वाउचर नंबर मिला है वो वाउचर नंबर हम यहाँ पर डालेंगे यहाँ पर, और सप्लाई को सिलेक्ट करेंगे हम यहाँ पर। ठीक है, सप्लाई को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो भी सप्लाई का नाम होगा वो सप्लाई का नाम हम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। और यहाँ पर हम अब लेजर जो रहेगा, इससे पहले भी आपने देखा होगा कि हमने जो general में एंट्री करी थी तो general में लेजर हमारा नीचे आया था, लेकिन इसमें लेजर हमारा ऊपर आएगा। यहाँ पर हमने यहाँ पर जो भी जिस भी अकाउंट में हम उस लेजर को जो एंट्री कर रहे हैं, जिस भी अकाउंट में हम रिफ्लेक्ट कराना चाहते हैं वो लेजर हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आइटम हम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे जो भी हमें सप्लायर ने liabilities हमें debit नोट दिया है बना के। सपोज एग्जाम्पल के लिए सप्लायर ने हमें कमीशन दे दिया एग्जाम्पल के लिए। मेनली केसेस के अंदर सप्लायर हमें कमीशन भी देता है या कभी कभी आइटम वाइज भी रिवाइज करके देता है। एग्जाम्पल के लिए अभी मैं आइटम वाइज यहाँ पर हम कर रहे हैं, यहाँ पर कमीशन वगैरह कुछ सेटलमेंट नहीं कर रहा है यहाँ पर, तो इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, जो भी परचेज बिल में हमारा वो आइटम था जिसमें पैसे रिवाइज होके आए, अमाउंट रिवाइज होके आए जिसके अंदर, यहाँ पर आप देखेंगे मैंने वो सिलेक्ट नहीं किया था इसलिए यहाँ पर वो सिलेक्ट होके नहीं आया था। अब मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया है बिल नंबर को यहाँ पर। अब मैं यहाँ सर्च करूँगा तो जो मेरा आइटम था यहाँ पर उस बिल का वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली सिलेक्ट होकर आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि मैंने अभी बिल नंबर सेलेक्ट नहीं किया था इसलिए वो आइटम सर्च होकर नहीं आ रहा था उस बिल का। अब मुझे इस बिल इस आइटम के रेफरेंस में अगेंस्ट में सप्लायर ने मुझे debit नोट बना के दिया है मैंने यहाँ पर, राइट। सप्लाई का क्रेडिट नोट होगा तो eR4U software में वो debit नोट होगा। हमेशा ध्यान रखें सप्लाई का वहाँ पर क्रेडिट नोट अगर सप्लायर देता है तो eR4U software में इधर debit नोट उसकी एंट्री होगी अपोजिट उसमें। सपोज ये वन थाउजेंड रुपीज़ था, सप्लायर ने इसका रेट कम करके कर दिया है फाइव हंड्रेड रुपीज़, ये इसका रेट कर दिया है हंड्रेड रुपीज़, राइट। तो मैंने यहाँ चेंज कर लिया, मैंने यहाँ पर टाइप मैंने नॉन जीएसटी कर लिया क्योंकि मेरा वो सप्लायर ही नॉन जीएसटी था इसलिए। बाकी आपका जो रहेगा आप वो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर एंट्री करेंगे। तो मैंने यहाँ पर इसकी एंट्री कर दी है। अब मैं वापस यहाँ पर गया, अभी आप देख सकते हैं कि मैंने टू हंड्रेड रुपीज़ का ऑलरेडी बना के रखा था। अब मैंने price difference के अकॉर्डिंग एक और बना दिया है मैंने।
अब मैं वापस गया हूँ यहाँ पर, अब मैं दोबारा सेलेक्ट करता हूँ अपने सप्लायर को, ताकि मेरी जो अपडेटेड एंट्रीज है मेरी यहाँ डिस्प्ले हो सके। अब आप यहाँ देखेंगे कि मेरा जो आइटम था उसका ऑटोमेटिकली होके यहाँ पर आ चुका है। अब आप यहाँ एक चीज़ देखेंगे, यहाँ पर नोटिस करेंगे आप यहाँ पर यहाँ नाइन थाउजेंड रुपीज़ आ चुका है यहाँ पर मेरा। तो I hope आपको ये डिटेल में समझ में आएगा कि किस तरह से हमारा debit नोट कम करता है, काम करता है। तो हमेशा आपको ध्यान रखना है कि जो भी हमारा debit नोट होता है, debit नोट का मतलब ही ये होता है कि जो liabilities है सप्लायर की वो लेस हो जाएंगी। मतलब सप्लाई का जो ड्यू अमाउंट रहेगा वहाँ पर, जब हम बिल वाइज कर रहे हैं या टोटल हम उस पर कर रहे हैं, विदाउट बिल के कर रहे हैं, अगेंस्ट बिल के कर रहे हैं, तो दोनों ही कंडीशन के अंदर हमारे बिल की जो liabilities होंगी, बिल मतलब हमारी जो टोटल लेजर होगी, उस सप्लाई की जो लेजर होगी वो उसकी, उसकी liabilities कम हो जाएंगी, उसका ड्यू कम हो जाएगा हर कंडीशन के अंदर। Thank you everyone.